हेलो प्रेंट्स सोने की ज़न म्योक्त स्वागत है आज हम मैं जोने वाले ही मस्रूम के सब्जी बहुत ही आचान से सब तरीके से इदेगे कि अच्छे समना के रखे हमने इस तरीके समनाई कर दो में सब्छे को बहुत ही पसंद आएगा हुआ है यह देखे ही मस्रूम लिए है इनको अच्छे से दो से तीन पाली में वाश करके इसको कात लिए है यह लासल लिया है थोड़ा सा अनिल्च और प्याज थीन बड़े साइज के आँ आए हैं अच्छे से ने दो बड़े तमाटर लिया है इस तरीके से में है काट लिया मसरूम करें यह कुछ खड़े मसाले लिया हमने इसका लाएं में तरका कड़ाय में अमने तेन बड़े चमची करी पैंग ने तेन तेज बत्ते दो हरी मिर्च साथ यह डाल देंगे हम लसन इन सब्सक्राइब करनें अच्छाच मिक्स मिक्स करते हैं एक मिल्ट के लिए पकाएंगे इसको भी साथ ही पका लेंगे कलर चेंज होने तक यह देखिए सब्सक्राइब कर चुगा था अब इसमें बड़ा देंगे प्याज प्याज को भी हम हलका गोल्डन ब्रावन होने तक पकाएंगे यह देखिए प्याज भी हमारा सौटे हो चुका है कलर चेंज हो चुका है इसके वैचे से बस अभी से स्टेज पर हम डालेंगे इसमें टमाडर को भी मिक्स कर लेंगे इसको भी हलका सॉफ्ट कर लेंगे इसके सॉफ्ट हो चुके हैं अब इसमें कुछ मसाला अट करेंगे इसमें अलदी नमाद गरब मसाला और तरिया पाउडर डाला है जबी को डालका मचेवा मिक्स कर देंगे मिक्स करते हुए इसे हम गयास की फ्लेम को बाजाएंगे मीडियम फ्लेम पेसे हम तेल से प्रटोने तक पकाएंगे एक से डिवीड में में यह हमारे मसाली पख जाएंगे इदे कितना चिसे पक चुके हमारे मसाले कि अच्छा लग रहा देखने में यह बस इसे स्टेज पर हम इसमें मसरूम मैट कर देंगे जरूर कर लेंगा चाहिए मसरूम को भीज़ी है मिक्स करते हुए से हम 1-2 मिनट के लिए पकाएंगे मिल्क के मिल्क मीटक के लिए का लिए देंगे माच पे दू कि कि अदिटें पर चाहिए कि अच्छा शरी तप्रइट होच चुकाया इसका प्रेम छोड़ दिल्समें से हिर तो इसमें डालेंगे घ्रेवी के लिए पानी है करे से एकशिब माइने इसमे एक से ञड़ी ग्रास से पानी ढला है आपके ऐसे पानी तयुदा कि इससे हम ढख देंगे डखेंगे हम दो से तीन मेंट किला पकाएंगे फिर से अधिया दो से तीन मेंट हो चुके हैं अधिया ग्रेपी भी हमागे अच्छा से पक चुकी है काफे तक गाड़ी हो चुकी है अधिया अधिया पुछ देखेंगे अधिया गेस की फ्लेम को में मीडे में रखांथा मीडे माच पकाएं यह बहुत देख देखेंगे तयार हो जाएंगे इस तरह के बनाएगा मैं सबीको बहुत पसंद आएगी चलेगा